Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 26th of October 2023. तो गाइस आज है तारीख 26 October 2023 और है थर्सडे। देखेंगे आज के important news and editorial discussion को, लेकिन लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पे बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है कैल्डेरा को, ये क्या है और कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2018 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, momentum for change climate neutral now. ये एक इनिशिएटिव है, इसको किसने लॉन्च किया है ये आपने बताना है। Option number A the intergovernmental panel on climate change, या option number B the UNEP secretariat, या option number C the UNFCCC secretariat, या option number D the world meteorological organisation. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों पिछले साल की जो ये न्यूज़ है वो आपको पता होगा, मार्स जो प्लानट है हमारा, मंगल ग्रह, उसके ऊपर एक बहुत ज़्यादा बड़ा भूकंप आया था। अब उस भूकंप के पीछे का रीज़न क्या था उसको लेकर हमारे साइंटिस्ट लगभग एक साल से लगे हुए थे। आज जो है वो एक साल से ज़्यादा हो चुका है। इतने समय बाद यहाँ पर उसके पीछे का जो मेन रीज़न था, जो सोर्स था, वो पता चला है। तो उसी को लेकर बहुत सारे जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं वो यहाँ पर पब्लिश हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस ने भी यहाँ पे कवर किया है, scientist reveal source of most powerful Mars quake in history. ठीक है, अब जैसे अर्थ क्वेक बोलता है क्योंकि वो पृथ्वी पर आता है, और ऐसे यहाँ पर भूकंप अगर मार्स पर आएगा तो उसको हम लोग मार्स क्वेक बोलेंगे। ऐसे आपको the print का भी देखने को मिलेगा कि 2022 का जो मार्स क्वेक था उसके पीछे की जो मिस्ट्री थी वो अभी सॉल्व हो चुकी है। क्या है मिस्ट्री वो यहाँ पे समझेंगे। आप देख पाओगे इससे बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे। ये आर्टिकल हमारा GS paper number three science and tech के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट भी है और यहाँ से क्वेश्चन भी बने हैं। पहले UPSC ने प्रीलिम्स में कई क्वेश्चंस पूछे हैं। तो बेसिक चीज़ों के साथ में मार्स के बारे में जानेंगे, प्लस क्या है इसके पीछे का रीज़न, इस भूकंप के पीछे का रीज़न, वो भी यहाँ पे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। मार्स और अर्थ को कंपेयर भी करेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इंटरेस्टिंग वे में आपको समझ में आएंगी। दोस्तों पहले तो आपने ये समझना है, ये बात है पिछले साल 4 मई 2022 की।
4 मई 2022 वो तारीख थी जब नासा का जो इनसाइट लैंडर है उसने अब तक का सबसे बड़ा भूकंप मार्स के ऊपर में रिकॉर्ड किया था। सबसे बड़ा भूकंप मार्स पे तब आया। पता है उसकी मैग्नीट्यूड कितनी थी? 4.7। कहोगे बस 4.7 से ज़्यादा मैग्नीट्यूड के भूकंप तो पृथ्वी पर ऐसे ही आते जाते रहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, पृथ्वी की तुलना में ये सुनने में हमें हल्का लगता है कि हाँ यार बस खाली 4.7 का मैग्नीट्यूड का ये भूकंप था, लेकिन आपको ये भी देखना होगा कि जो ये मार्स प्लैनेट है इसकी स्थिति बिल्कुल अलग है पृथ्वी से। पृथ्वी पर जो भूकंप है वो कैसे आ रहा है? टेक्टोनिक प्लेट के मूवमेंट की वजह से। आपको पता है पृथ्वी के नीचे यहाँ पर क्या है, जैसे हमारी जो लैंड है ना उसके नीचे टेक्टोनिक प्लेट्स प्रेजेंट है, टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट हो रहा है, आपस में टकरा रही है, उससे भी यहाँ पर भूकंप आ रहा है, एनर्जी रिलीज हो रही है, समझ गए। लेकिन यहाँ पर दोस्तों मार्स के पास में टेक्टोनिक प्लेट है ही नहीं, ऐसा हमको यहाँ पर बताया जा रहा है। अब वैज्ञानिकों ने यहाँ पर पहले ये मानकर चल रहे थे कि जो मंगल पर यह भूकंप आया है, ठीक है, यानी कि मार्स के ऊपर जो ये भूकंप आया था ये किसी बड़ा उल्का पिंड से टकराने की वजह से आया, क्योंकि ऑब्वियस सी बात आपको ऐसा भी देखने को मिलता है जैसे अंतरिक्ष में बहुत सारे एस्टेरॉइड्स वगैरह बड़ी बड़ी चट्टानें हैं, वो हमारे अलग अलग प्लैनेट से टकरा जाती हैं, तो प्लैनेट से टकरा जाती है तो उस प्लैनेट के अंदर एक कंपन पैदा होती है। तो यहाँ पे हमने यही सोचा था हमारे साइंटिस्ट ने कि ये भूकंप आया तो उसके पीछे का रीज़न ये होगा कि एक उल्का पिंड टकरा गया है, इसकी वजह से यहाँ पर ये भूकंप आया। अब हमारे वैज्ञानिकों ने इस भूकंप के बाद में, क्योंकि जब ये भूकंप रिकॉर्ड कर लिया गया था उसके बाद में इसकी डिटेल्स जानने की कोशिश की, क्योंकि अगर कोई उल्का पिंड टकराया होगा मार्स से तो उस उल्का पिंड की वजह से गड्ढा पड़ गया होगा। जैसे यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे पृथ्वी के ऊपर मान लो कोई ऊपर से उल्का पिंड गिरता है और पृथ्वी पर कहीं पर गिर जाता है तो उस पर गड्ढा हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, और उसको क्या बोलता है, क्रेटर बोलते हैं। जब इस तरीके से एक बहुत बड़ा गड्ढा क्रिएट हो जाता है तो, तो हम मार्स के ऊपर उसी गड्ढे को ढूंढने में लग गए कि भाई कहीं तो गड्ढा हुआ होगा उल्का पिंड गिरता तो, तो उसको गड्ढे के ढूंढने की शुरुआत तो की, लेकिन ढूंढते हुए चले गए, आज तक वो गड्ढा मिला नहीं कहीं। ठीक है, तो यही कहीं ना कहीं यहाँ पर एक मिस्ट्री बन गई कि भाई मार्स के ऊपर भूकंप आया कैसे जब कोई उल्का पिंड टकराया ही नहीं था। तो फिर फाइनली जाकर यहाँ पर हमारे वैज्ञानिकों ने एक लास्ट में निष्कर्ष निकाल दिया, एक कंक्लूजन ये निकल कर आया कि भूकंप कहीं ना कहीं टेक्टोनिक गतिविधि के कारण ही हुआ है। जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ है उनकी वजह से यहाँ पर देखने को मिला है। यानी जो मार्स प्लैनेट है हमारा, इसमें जो लंबे समय से स्ट्रेस जनरेट हो रहा था वही स्ट्रेस यहाँ पर एकदम से रिलीज़ हो गया है, ये बात यहाँ पे बताई गई। या यहाँ पर ये भी बताया जा रहा है इसके पीछे का मेन रीज़न है कि मार्स का जो मेन क्रस्ट है, इसका जो अंदरूनी हिस्सा है, यहाँ पर ना बिलियंस ऑफ ईयर्स से क्या हो रहा है लगातार, जैसे कि यहाँ पे मार्स बहुत ठंडा है, पृथ्वी के कंपैरिजन में बहुत ठंडा प्लैनेट है, क्योंकि ये सूर्य से काफ़ी दूर हो जाता है, है ना। पृथ्वी के बाद ही तो मार्स आता है, हमारे पूरे सौरमंडल में चौथा ग्रह मार्स है। तो यहाँ पे सन बहुत मुश्किल से पहुँच पाता है, सनलाइट बहुत मुश्किल से पहुँच पाती है, तो ये रीजन बहुत ही ज़्यादा ठंडा माना जाता है, ठीक है।
तो बिलियंस ऑफ ईयर्स से जो भी यहाँ पर इसके अंदर स्ट्रेस बन रहा था, अलग अलग कूलिंग रेट्स की वजह से, कभी कूलिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, कभी कूलिंग थोड़ी सी कम हो रही है, है ना, अलग अलग रीजन्स में ये देखने को मिल रहा था, वही स्ट्रेस एक साथ यहाँ पर एक्युमुलेट हो गया, वही इकट्ठा हो गया। और उसी की वजह से जो हमारा इंटरनल टेक्टोनिक फोर्स है, यानी मार्स के अंदर जो इंटरनल टेक्टोनिक फोर्स है, है ना, उसी के वजह से यहाँ पर ये हमें सेस्मिक एक्टिविटी यानी कि कहीं ना कहीं जो ये भूकंप है वो देखने को मिला। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाए क्या रीज़न था, तो यहाँ पर टेक्टोनिक फोर्स जो है एकदम अंदर की साइड में मार्स के, उसकी उसकी की वजह से यहाँ पर ये जो हमें भूकंप है वो देखने को मिलता है। अब सवाल यहाँ पर यह भी है कि जो डिस्कवरी की गई है इसका इंपॉर्टेंस क्या होगा। देखो इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होगा। आने वाले समय पर हम लोग मार्स को और ज़्यादा एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे हैं, मार्स के बारे में और जानकारी लेंगे। दुनिया भर की कंट्रीज़ ने कई सारे मिशंस मार्स के ऊपर में भेज दिए हैं, तो इससे हम लोग यहाँ पर यह पता कर, कर सकेंगे कि मार्स के ऊपर में कहाँ कहाँ पर सेफ लैंडिंग हो सकती है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे चाहते हैं कि अपने नए नए मिशंस को यहाँ पे उतारें, तो सेफ लैंडिंग करवाना ज़रूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि भाई यहाँ पर जहाँ पे सेफ लैंडिंग करवाएं वहाँ पे उस प्रकार का कंपन देखने को मिला, उसकी वजह से हमारा मिशन फेलियर हो जाए, ठीक है। प्लस यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे एरियाज़ होंगे जिसको हमें अवॉइड करना होगा, जहाँ पर इस प्रकार की एक्टिविटीज़ देखने को मिल सकती हैं, तो उसके ऊपर भी एक मेन फोकस हमारा रहने वाला है, समझ गए। तो दोस्तों एग्जाम के अंदर अगर मार्स क्वेक के बारे में आपसे कुछ पूछा जाता है तो मैं आपके सामने इनफ डेटा यहाँ पे प्रेजेंट कर चुका हूँ, इसको यहाँ पे आपने लिख लेना है, ठीक है। ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या थी, पिछले साल भूकंप आया था, कैसे यहाँ पर देखा गया, इसके पीछे का क्या रीज़न था, वो सब कुछ हम डिस्कस कर चुके हैं। अब थोड़ा बेसिक चीज़ें हैं, यानी जो मार्स प्लैनेट है इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं प्रीलिम्स के लिए, उसको ध्यान रखना। सबसे पहली चीज़, हमारे पूरे सौरमंडल में हमारे सोलर सिस्टम है, मार्स जो है वो चौथा प्लैनेट आता है, ठीक है, यानी कि हमारा ये सूर्य हो गया, फिर उसके बाद में मरकरी, वीनस, देन उसके बाद में अर्थ, देन उसके बाद में आता है मार्स, ठीक है। तो मार्स जो ये नेम है ना, ये नेम लिया है रोमन गॉड ऑफ वॉर से, ठीक है। और यहाँ पर मार्स को हमेशा हम लोग रेड प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं। रेड प्लैनेट के पीछे का रीज़न पता है ना, एसएससी के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था मार्स यहाँ पर रेड प्लैनेट क्यों है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा मात्रा में आयरन ऑक्साइड प्रेजेंट है। आयरन ऑक्साइड जिसको आप लोग जंक बोलते हो, रस्ट बोलते हो, लोहे पे जो जंक लग जाती है ना उसको हम लोग बोलते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा मात्रा में है वहाँ के सरफेस रॉक्स के ऊपर में, चट्टानों के ऊपर में, मिट्टी के अंदर में, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो प्लानट है वो थोड़ा सा रेडिश कलर का यानी कि लाल कलर का हमको दिखाई पड़ता है। जो मार्स है ये हमारे पूरे सौरमंडल में दूसरा सबसे छोटा प्लानट है मरकरी के बाद में। मरकरी के बाद दूसरा सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? मार्स। इसको ध्यान में रखना है, क्वेश्चन बन सकते हैं आपसे वनडे एग्जामिनेशन के अंदर में। देखो दोस्तों, जैसे हमारी पृथ्वी के पास में एक चंद्रमा है, है ना, जिसको हम लोग यहाँ पे मून के नाम से जानते हैं, वैसे ही मार्स के पास में दो चंद्रमा है। ये आप देख पाओगे मार्स के दो चंद्रमा हैं, बहुत छोटे छोटे चंद्रमा हैं। कौन कौन से नाम है दोनों के? एक का नाम है फोबोस और एक का नाम है डाइमोस। फोबोस यहाँ पे 22 किलोमीटर का है, डाइमोस यहाँ पे आपको 13 किलोमीटर का देखने को मिल जाता है, ठीक है। मार्स खुद यहाँ पे पृथ्वी से काफ़ी ज़्यादा छोटा है।
अब दोस्तों यहाँ पे मार्स प्लैनेट की जब बात करते हैं, क्योंकि ये सूर्य से काफ़ी ज़्यादा दूर है तो यहाँ का टेम्परेचर बहुत ही ठंडा देखने को मिलता है। ये टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर लगभग 140, मा-, सॉरी, माइनस 140 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। तो ये इमेजिन करा जा सकता है कि बहुत ही ज़्यादा कोल्डेस्ट प्लैनेट है। और मार्स एक ऐसा प्लैनेट है जिसके पास में हमारे पूरे सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है, सबसे बड़ा वॉल्केनो है। उस वॉल्केनो का नाम क्या है? ओलंपस मोन्स। ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है। तो Olympus Mons, the tallest volcano in our solar system, is present in Mars. ठीक है, और ये इतना बड़ा है कि आप देख सकते हो कि जो हमारा माउंट एवरेस्ट है, उस माउंट एवरेस्ट से 3 गुना ज़्यादा हाइट है यहाँ पर इस वॉल्केनो की। जब हम बात करते हैं पृथ्वी के ऊपर में, तो पृथ्वी में यहाँ पर एक दिन कितने घंटे का होता है? 24 घंटे का यहाँ पे देखने को मिलता है। लेकिन मार्स के ऊपर में एक दिन थोड़ा लंबा होता है पृथ्वी से, 24 घंटे 37 मिनट के आसपास यहाँ पर आपको एक दिन देखने को मिलता है। लेकिन जैसे ही हम लोग यहाँ पे ये दिन की बात कर लेते हैं, अब बात करते हैं साल की। पृथ्वी पे यहाँ पे आपको पता है 365 दिनों में यहाँ पर एक पूरा साल कंप्लीट हो जाता है। ये हम कैसे पता लगाते हैं? भाई यहाँ पर जो हमारा सूर्य है, सूर्य के चक्कर लगा रहे हैं सारे प्लैनेट्स, तो पृथ्वी भी यहाँ पर सूर्य का चक्कर लगा रही है। तो सूर्य का जब एक पूरा चक्कर पूरा कर लेती है, वो यहाँ पर 365 दिनों में ये पूरे चक्कर को पूरा कर पाती है। हमारी पृथ्वी एक पूरा चक्कर सूर्य का 365 दिनों में कर पाती है। हम कहते हैं यहाँ पे एक साल हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब बात करते हैं मार्स की, तो क्योंकि दोस्तों पता है आपको कि जो मार्स है वो सूर्य से थोड़ा दूरी पर है, तो दूरी पर है तो इसको थोड़ा और ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, ठीक है। तो मार्स पे जो लगभग एक साल होता है वो 687 अर्थ डेज के आसपास होता है, ठीक है, क्योंकि इसका डिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है। जैसे यहाँ पर 365 हो गया, वहाँ पर 687 अर्थ डेज हो जाते हैं। I hope आपको यहाँ पर ये जो बात है वो क्लियर हो चुकी है। अब कई सारे प्रकार के जो मिशन है वो ऑलरेडी यहाँ पर मंगल ग्रह पर भेजे जा चुके हैं। फॉर एग्जांपल भारत का मंगलयान मिशन 2013 में इसको भेजा गया था, जिसको हम लोग मार्स ऑर्बिटर मिशन के नाम से भी जानते हैं। फिर एक्सो मार्स रोवर 2021 में, यानी कि, अ, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इसको भेजा था। फिर तियानवान वन चाइना का ये मार्स स्पेस, अ, मार्स मिशन है। फिर यूएई का होप मार्स मिशन आपको देखने को मिल जाएगा 2021 का। फिर 1971 में सोवियत यूनियन में भी, यानी कि ये तो बहुत पुराना है, यानी कि भारत से भी पहले, यानी कि भारत ने 2013 में भेजा था मंगलयान। भारत से पहले यहाँ पर 1971 में सोवियत यूनियन भी भेज चुका है मार्स 2 और मार्स 3 नाम के कुछ मिशंस को, समझ गए। अब UPSC ने 2016 में दोस्तों यहीं से एक क्वेश्चन पूछ लिया। क्वेश्चन क्या है कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहाँ पर आपको 3 स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट की जो मंगलयान है इसको इसरो ने लॉन्च किया है, जिसको हम लोग मार्स ऑर्बिटर मिशन भी बोल रहे हैं, ये तो बात सही है, अभी तो हमने पढ़ा था <coughs> सॉरी। फिर दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जैसे ही मार्स मिशन लॉन्च हुआ, इसके साथ में भारत दूसरा देश बन गया था जिसने अपना स्पेसक्राफ्ट यहाँ पे मार्स को ऑर्बिट करवाया अमेरिका के बाद में, ठीक है। क्या यूएसए के बाद में हम दूसरे कंट्री थे? नहीं, बीच में मैंने अभी आपका सोवियत यूनियन का नाम लिया था, बीच में और भी कंट्रीज़ थी, तो इंडिया का नंबर बाद में लगा। इस वजह से दूसरा स्टेटमेंट हो गया गलत। फिर तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर बोलता है कि मार्स मिशन लॉन्च करने के साथ ही भारत एक लौता देश था जिन्होंने अपने पहले अटैम्प्ट में ही, पहले ही प्रयास में यहाँ पे इस मिशन को सक्सेसफुली कंडक्ट किया। ये बिल्कुल सही बात है, हम पहले प्रयास में सक्सेसफुल हो चुके थे। तो यहाँ पे that is why option number one and three यानी सी जो है हमारा वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये तो मैंने अभी आपको इस मिशन के बारे में पढ़ाया नहीं है, वैसे पढ़ा रखा है कई बार, आज नहीं पढ़ा है, इस वजह से क्वेश्चन में थोड़ी डिफिकल्टीनेस हो सकती है, लेकिन मैंने आपको बताया कि इस प्रकार के क्वेश्चंस यहाँ पे बनते रहते हैं, तो ध्यान रखना है। आगे आते हैं। यार मुझे पता है मेरा साउंड बहुत अलग आ रहा होगा, थोड़ा सा यार मेरी सांस भी फूल रही है बहुत ज़्यादा, पता नहीं क्या हो गया, सब ठीक चल रहा था, पिछले तीन दिनों से हेल्थ थोड़ी सी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। बाकी मैं कोशिश कर रहा हूँ यार जो वीडियो है वो कंटिन्यूसली आती रहे, कंसिस्टेंसी के साथ में, कोई दिक्कत ना हो, आपकी पढ़ाई में कोई रुकावट ना हो। जो मॉर्निंग वाला वीडियो है उसमें थोड़ा सा यहाँ पे रोक लग चुका था अभी बीच में, मैं कोशिश कर रहा हूँ, वैसे कल मैं कोशिश कर रहा था लेकिन जो हेल्थ है वो थोड़ी ज़्यादा ख़राब होने की वजह से मैं उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया। बाकी मैं कोशिश करूँगा, अपनी पूरी कोशिश करता हूँ यार, मैं आज भी कोशिश करूँगा कि उस वीडियो को रिकॉर्ड करूँ मॉर्निंग वाला, और उसको इसी चैनल पे अपलोड करना मैं शुरू करूँगा, क्योंकि रीज़न मैं आपको बता चुका हूँ। कई सारे लोग अभी भी हैं जो मुझे रेगुलर मैसेजेस करते हैं और वो पूछते हैं दूसरा वाला वीडियो कहाँ अपलोड हो रहा है, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा कि यहाँ पर मैं इसको अपलोड कर दूँगा, ओके। बाकी दोस्तों आते हैं अपने अगले आर्टिकल पर। Next article GS paper number three environment के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या बात की जा रही है, जो आईएसए है that is international solar alliance, ये एक रिपोर्ट रिलीज़ करेगा जल्दी कि भाई जो सोलर टेक्नोलॉजी है वो दुनिया भर में कितनी तेज़ी से एडॉप्ट की गई है, अपनाई गई है। इस प्रकार की रिपोर्ट आएगी नवंबर के महीने में। तो नवंबर के महीने में रिपोर्ट आएगी तभी डिस्कशन होना चाहिए, बट फिलहाल अभी एक इंडिकेशन मिल चुका है, तो थोड़ी सी जानकारी लेंगे। एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, कैसे बन सकता है, वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ से UPSC पहले सवाल पूछ चुका है, इस वजह से आपको यहाँ पर ये पढ़ना ज़रूरी भी है। तो क्या है मैटर समझते हैं। इंटरनेशनल सोलर अलायंस नाम की जो बॉडी है दोस्तों, इन्होंने अभी क्या किया, 116 मेंबर कंट्रीज़ को यहाँ पर इकट्ठा किया जो इनके मेंबर्स हैं, और उसके बाद में यहाँ पर इन्होंने अपने सभी देश जो भी इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर है, उनका मेन मकसद क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर फोकस करें। रिन्यूएबल एनर्जी में specially solar energy, international solar alliance का मेन फोकस है सोलर एनर्जी के ऊपर है। सोलर एनर्जी का कैसे यूज़ कर सकते हैं भाई, सोलर पैनल्स लगाकर जो सूर्य की ऊर्जा है, उसकी जो सन की रेज़ है, उस सन की रेज़ का यूज़ करके ये जो पैनल्स हैं इससे हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं। तो अभी इस चीज़ को लेकर एक पूरी रिपोर्ट आने वाली नवंबर के महीने में कि दुनिया भर में किस तरीके से इस सोलर एनर्जी को अपनाया गया है।
दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस नाम की बॉडी है इसको 2015 में बनाया गया था। ठीक है, जो पेरिस एग्रीमेंट चल रहा था उस समय पर पेरिस एग्रीमेंट साइन किया गया था 2015 में, उसी दौरान यहाँ पे इस बॉडी को भी बनाया गया। तो सोलर स्टॉक टेक नाम का जो रिपोर्ट है इसको नवंबर के महीने में बीच में, यानी 15 से 20 नवंबर के बीच में यहाँ पर इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया जाएगा। इस रिपोर्ट का मेन फोकस यहाँ पे होने वाला है कि हम लोग ना अभी देखेंगे कि किस तरीके से सोलर एनर्जी का एडॉप्शन हुआ है और उसके बाद कहाँ कहाँ पर कमियाँ हैं, उन कमियों के ऊपर यहाँ पे काम करना शुरू किया जाएगा। एक सबसे इंपॉर्टेंट फोकस यहाँ पर यह है कि सोलर इंस्टॉलेशंस जो है वो हम अफ्रीका में थोड़ा सा एक्सपैंड करें, क्योंकि अफ्रीका थोड़ा पीछे रह गया है। तो अफ्रीका के अंदर भी यहाँ पर इस प्रकार के सोलर पैनल्स का यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है वो किया जाएगा, उसको और ज़्यादा एक्सपैंड किया जाएगा। और दोस्तों बात यहाँ पर है साल 2020 की, तो थोड़ा बहुत हमें इंडिकेशन ये मिला है कि साल 2020 में लगभग 300 बिलियन डॉलर्स का जो इन्वेस्टमेंट है सोलर एनर्जी के अंदर वो हुआ है। और 2022 में इन्वेस्टमेंट बढ़ गया। 2022 में ये इन्वेस्टमेंट बढ़कर 300 बिलियन से डॉलर से बढ़कर 380 बिलियन डॉलर्स के आसपास हो गया। ठीक है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा चाइना का रोल है। चाइना सबसे ज़्यादा अभी भी आगे है इस एनर्जी के मामले में। चाइना के बाद में यूएसए है, इंडिया का नंबर थोड़ा बाद में आता है। इंडिया यहाँ पर टॉप फिफ्थ कंट्री पे आता है जिसके पास में सोलर एनर्जी से संबंधित सबसे ज़्यादा यहाँ पे एनर्जी हमको नज़र आती है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर रिपोर्ट का इंतज़ार करना है जब आएगी। अभी तो फिलहाल आपको यहाँ पर एक न्यूज़ पता चल चुकी है और ये आर्टिकल पता चल चुका है। क्या ये आर्टिकल एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है? नहीं, एग्जाम के लिए केवल और केवल बैकग्राउंड डेटा इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार से जैसे अभी हमने ऊपर ये आर्टिकल पढ़ा, तो क्या ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट था? आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं था, जो बैकग्राउंड डेटा था वो इंपॉर्टेंट था। वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, ये आपने ध्यान में रखना है। ठीक है, अब फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर हम लोग अगर हम सिलेबस देखें अपना, तो सिलेबस में एक टॉपिक आता है जीएस पेपर नंबर टू में इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस। तो उसके पर्सपेक्टिव से आपने इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में पढ़ लेना है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस दोस्तों यहाँ पर एक कोलेबरेटिव प्लेटफॉर्म है, दुनिया भर की कंट्रीज़ यहाँ पे इसका हिस्सा है, इसके मेंबर्स हैं। और इस बॉडी के नाम से ही पता चल रहा है कि इसका मेन पर्पज़ है सोलर एनर्जी को तेज़ी से यहाँ पर उसका प्रसार करना, तेज़ी से यहाँ पर फैलाना पूरे दुनिया भर में। तो बेसिक मोटिव यहाँ पर यही है कि भाई एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर काम करना, सोलर एनर्जी को प्रमोट करना, क्योंकि सोलर एनर्जी से बिजली का उत्पादन करेंगे तो जो कोयला जलाकर बिजली का उत्पादन हो रहा है वो कम हो जाएगा, जिससे हम लोग पोल्यूशन वगैरह कंट्रोल कर पाएंगे। और हमारा मेन पर्पज़ है भी क्लाइमेट चेंज से लड़ना, क्योंकि उधर अगर पोल्यूशन होगा तो उससे गर्मी बढ़ेगी, बट सोलर एनर्जी में हम लोग सूर्य का सही उपयोग कर रहे होंगे इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने में। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो पूरा कॉन्सेप्ट है दोस्तों, इसको लाया गया था भारत और फ्रांस के थ्रू। इंडिया और फ्रांस ने मिलकर इस पूरे बॉडी को स्टार्ट किया। इसका हेडक्वार्टर इंडिया में है, स्पेशली गुरुग्राम के अंदर, ध्यान रखना। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर में एक डायरेक्टर जनरल भी होते हैं, आपसे यहाँ से भी सवाल पूछा जा सकता है।
क्या सवाल पूछा जा सकता है मैं आपको बताता हूँ, तीन चार पॉइंट से ध्यान रखना। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस कौन हेड करता है? डायरेक्टर जनरल इसके हेड करते हैं। डायरेक्टर जनरल ही सारे के सारे जो ऑपरेशंस होते हैं, जो इसके फंक्शंस होते हैं, उसको कैरी करने का काम करते हैं, ठीक है। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का अपना एक पूरा असेंबली भी होता है, कई सारी कंट्रीज़ मिल के यहाँ पर क्या डिस्कशन होना है, पूरी असेंबली भी बैठती है और उसके लिए भी यहाँ पर यही रिस्पॉन्सिबल है हमारे डायरेक्टर जनरल। अब डायरेक्टर जनरल को जब अपॉइंट करते हैं तो कितने साल के लिए करते हैं? फोर इयर्स के लिए। ध्यान रखना, चार साल का इनका टर्म होता है। और दोबारा से यहाँ पे मान लो चार साल का इनका टर्म खत्म हो गया, दोबारा से अगर ये री इलेक्ट करना चाहे तो बिल्कुल इनका री इलेक्शन भी किया जा सकता है। दोबारा से यहाँ पे इनको आगे के लिए फर्दर डायरेक्टर जनरल बनाया जा सकता है। ये इसका मेन पर्पज़ है। I hope आपको दोस्तों ये जो बेसिक पॉइंट्स है वो समझ में आ चुके हैं। तो अब क्वेश्चन लास्ट में आपका ये भी आ जाता है कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मेन ऑब्जेक्टिव है क्या। तो इस ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे तो इस बॉडी का मेन ऑब्जेक्टिव है सस्ते दाम में पूरी तरह से सोलर एनर्जी को प्रमोट करना हमारे पूरे दुनिया भर में, जिससे हम पॉल्यूशन को कंट्रोल कर पाएंगे। और इसी में यहाँ पर कुछ ऐसे देशों की हेल्प करना जो जिनकी आर्थिक स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ठीक है, वो या फिर स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स हैं। तो ऐसे छोटे छोटे कंट्रीज़ हैं जिनका यहाँ पर इकॉनमी इतना अच्छा नहीं है, उनको सपोर्ट करा जाए। इस प्रकार से यहाँ पर इस बॉडी को बनाया गया। इस बॉडी के जो प्रोग्राम है उसमें चार मेन प्रायोरिटीज़ हैं, analytic analytic advocacy, capacity building, programmatic support और रेडीनेस इनेबल एक्टिविटीज़। तो इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, बस खाली इतना मोटा मोटा ध्यान रखना है। लेकिन एक पॉइंट और इंपॉर्टेंट है, उसको यहाँ पे ध्यान में रखना है। वो पॉइंट यह है कि जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस नाम की बॉडी है दोस्तों, इसकी एक असेंबली भी बैठती है। उस असेंबली की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं? तो जो असेंबली बैठती है जिसमें सारे के सारे जो देश हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर, वो सब साथ में इकट्ठा बैठते हैं, डिसीजंस लेते हैं। तो अपने आप में ये असेंबली एक सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग बॉडी बन जाती है, ठीक है, जिसमें यहाँ पर हर एक मेंबर नेशंस यहाँ पे प्रेजेंट होता है और ये डिस्कशन करते हैं अलग अलग चीज़ों पर। जैसे इस असेंबली की जिम्मेदारी होती है कि डायरेक्टर जनरल का सिलेक्शन करना, इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको यहाँ पर अचीव करना, इसकी फंक्शनिंग होगी इस बॉडी की, इसके लिए बजट कितना लेकर आना है, है ना, इसका यहाँ पर पूरा किस तरीके से हमें साथ में मिलकर काम करना है, कैसे प्रोग्राम्स को लागू करना है, इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स क्या हैं। तो इन सब चीज़ों के ऊपर एक स्पेशल फोकस रहता है हमारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। I hope दोस्तों आपको यहाँ पर ये जो मोटा पॉइंट है वो समझ में आ चुका है कि आईएसए एग्जैक्टली क्या है और कैसे काम करता है। लेकिन अभी कहानी दोस्त ख़त्म नहीं हुई है। यहीं पर ना एक और बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। देखोगे UPSC ने 2016 में यहीं पर एक प्रश्न पूछ लिया था। उस प्रश्न से पहले मैं आपको बता दूं कि जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है इसका फाउंडेशन मैं आपको बता चुका हूं ना, 2015 में यहाँ पर इस बॉडी को बनाया गया था। स्पेशली जो United Nation climate change conference चल रहा था, है ना, उसके दौरान यहाँ पर इसको तैयार किया गया। तो UPSC का 2016 का ये क्वेश्चन था कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. दो स्टेटमेंट्स आपने दिए गए हैं, बताना है इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट बोलता है कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस 2015 में बनाया गया था, इसको लॉन्च किया गया था जो United Nation climate change conference चल रहा था उस दौरान, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, इस अलायंस में सभी मेंबर कंट्रीज़ होती हैं यूनाइटेड नेशंस की, तो ऐसा तो कुछ लिखा नहीं है कि सभी कंट्रीज़ है भाई, कुछ कम मेंबर्स भी हैं यूनाइटेड नेशन के, तो बहुत सारे मेंबर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं।
तो सभी कंट्रीज़ के बारे में ऐसा तो कुछ हम लोगों ने पढ़ा नहीं, इसमें से सेकंड स्टेटमेंट हमारा गलत है लेकिन पहला वाला स्टेटमेंट सही है। तो ऑप्शन नंबर वन यानी कि one only is the correct answer. I hope दोस्तों आपको ये जो बात है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी है। 2015 में जैसे मैंने अभी आपको बोला था पेरिस क्लाइमेट जो कॉन्फ्रेंस है ना, पेरिस के अंदर जो ये पूरा का पूरा हमारी मीटिंग चली थी उस दौरान आईएसए को बनाया गया था। तो इसका सही उत्तर option number A one only is the correct answer. चलो आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर, एक और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में बढ़िया चांसेस को ज्वाइन करने का। यहाँ पे पेड ग्रुप में हम लोग आपको डेली करंट नोट्स पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाता है। फॉर एग्जांपल अभी हमने दो आर्टिकल डिस्कस किए बहुत डिटेल से। दोनों आर्टिकल में आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं था, सबको पता है। जो बैकग्राउंड डेटा था वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अब उस बैकग्राउंड डेटा को नोट करने बैठोगे या फिर इस पूरे वीडियो के नोट्स बनाने बैठोगे तो घंटों लग जाते हैं। उसका एक अच्छा सोल्यूशन यह है कि आपको प्रिंटेबल फॉर्म का एक पीडीएफ इस ग्रुप में प्रोवाइड करवाया जाता है दोस्तों। ए फोर साइज़ का पीडीएफ प्रिंटेबल फॉर्म का, जिसका चाहो तो आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, ठीक है। और हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको ये पीडीएफ मिलता है। अच्छी बात यह है दोनों माध्यम के जो एस्पिरेंट्स हैं उनकी डायरेक्टली हेल्प हो जाती है। दूसरी चीज़ दोस्तों, यहाँ पर इस पीडीएफ को किसी भी तारीख का पीडीएफ आराम से आप डाउनलोड करके पढ़ के डिलीट भी कर सकते हो, क्योंकि हमारे पास में स्टोरेज का एक परेशानी होती है, यार सारा कंटेंट आ गया उसको स्टोर करके कैसे रखें, उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस ग्रुप में सारा का सारा कंटेंट आपका सिक्योरली स्टोर करके रखा जाता है। किसी भी तारीख का कंटेंट आप सीधा सीधा पढ़ सकते हो, हर तरीके से आपकी हेल्प हो जाती है। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फ़ी पेमेंट है वो बहुत ही मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या कह सकते हो जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप यहाँ पे चार सौ निन्यानवे में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। जो बेसिक फीचर्स वहाँ पे मिल रहे हैं उसको अवेल कर सकते रहते हो। बाकी अगर यहाँ पे आपने इस ग्रुप को ज्वाइन करना है तो व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पे आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ मुझे ये ग्रुप ज्वाइन करना है। आपको वहाँ से रिप्लाई आएगा, पेमेंट का प्रोसेस बताया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक मिलेगा। पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से देखना कि मुझे क्या-क्या फ़ायदे होंगे इस ग्रुप के अंदर में, अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर अपना ये इन्वेस्टमेंट करना। आप इतना पैसा ऐसे वैसे खर्च कर देते होंगे, लेकिन यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, आप पूरी चीज़ों को एनालाइज करने के बाद में ही ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। चलिए आगे आते हैं। बाकी जैसे मैं यार हमेशा बोलता हूँ, मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। हमारा एक छोटा सा टारगेट है पाँच हज़ार लाइक्स का, प्लीज़ आप उसको सपोर्ट कर सकते हो। साथ ही साथ में आप मेरे साथ में चाहो तो इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हो पर्सनली। इंस्टाग्राम पे जाओगे, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हैं। नाउ अगले आर्टिकल पर आते हैं। Next article GS paper number three, environment और एग्रीकल्चर दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बात की जा रही है हमारी केंद्र सरकार ने अभी बाईस हज़ार तीन सौ तीन करोड़ रुपए की जो सब्सिडी है कुछ इंपॉर्टेंट फर्टिलाइजर्स के ऊपर, खादों के ऊपर में वो प्रोवाइड करवाई है। तो सरकार ने वेडनेसडे में अनाउंस किया है कि भाई 22,303 करोड़ रुपए की जो सब्सिडी है वो फॉस्फेटिक और पोटेशिक वाले जो फर्टिलाइज़र्स होते हैं, ऐसे खाद जिसमें फॉस्फेट और पोटेशियम होता है, ऐसे खाद बहुत ज़रूरी होते हैं हमारी फसलों के लिए, स्पेशली रबी सीज़न की जो फसल होती है उनके लिए। तो इन रबी सीज़न की फसलों के लिए ये जो फर्टिलाइज़र है इसके ऊपर सब्सिडी सरकार ने अनाउंस कर दी है। सब्सिडी मतलब इतनी यहाँ पर छूट मिल जाएगी फार्मर्स को, ये पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, इसके ये जो पेमेंट है ये बेसिकली यहाँ पर सरकार की साइड से दी जा रही है, ठीक है। तो फार्मर जो है वो कंटिन्यूसली यहाँ पर इसको परचेज़ कर सकते हैं और सस्ते दाम में परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो ऊपर का खर्चा है वो यहाँ पे गवर्नमेंट सब्सिडी के फॉर्म में फुलफिल कर रही है। तो हमारी यूनियन कैबिनेट जिसको प्राइम मिनिस्टर ने चेयर किया, उन सब ने मिलकर डिसीजन लेने के बाद में ये इसको लागू कर दिया, इसका अनाउंसमेंट ऑलरेडी कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पे बोला है कि जो ये न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी रिजीम है, एनबीएस रेट्स जिसको हम लोग बोलते हैं, तो रबी सीज़न स्पेशली 2023-24 का जो ये रबी सीज़न अब स्टार्ट हो रहा है, 1 अक्टूबर से लेकर 31 मार्च 2024 तक ये रबी सीज़न चलेगा। रबी सीज़न मतलब स्टार्ट हो चुका है। तो इस पूरे सीज़न में जो फसलें उगाई जाएंगी वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। तो उन फसलों के लिए फर्टिलाइज़र ये खाद ज़रूरी है, क्योंकि वो खाद नहीं डालेंगे तो फसल का उत्पादन इतने अच्छा हो नहीं पाएगा, या जो उसका प्रोडक्शन होगा वो बहुत बेहतर नहीं हो पाएगा इन फर्टिलाइज़र्स के बिना। तो उसके लिए यहाँ पे सरकार ने यहाँ पे अपनी साइड से छूट दी है, कुछ सब्सिडी 22,000 करोड़ रुपए के आसपास की प्रोवाइड करवाई है, ठीक है। I hope आपको ये जो बात है वो अच्छे से क्लियर हो चुकी है। इससे हमारे एग्रीकल्चर को एक बूस्ट मिलने वाला है, लेकिन एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से ये कुछ भी चीज़ें आपसे नहीं पूछे जाने वाली हैं। एग्ज़ाम के लिए आपने अगर जानना है तो ये एनबीएस सिस्टम होता क्या है ये आपने जानना होगा, जिस सिस्टम की हम बात कर रहे हैं। तो एनबीएस मतलब होता है न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी रिजीम्स या सब्सिडी रेट्स। तो एनबीएस रिजीम होता क्या है दोस्तों, आप समझते हैं पहले। दोस्तों इस रिजीम के तहत जो हमारे फर्टिलाइज़र्स होते हैं, जो खाद होते हैं, जो हम अपने फार्मर्स को प्रोवाइड करवाते हैं, वो सस्ते दाम में प्रोवाइड करवाने की कोशिश करते हैं। फार्मर्स को ज़्यादा पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर पेमेंट देते भी हैं तो उसके बाद यहाँ पे सब्सिडी के फॉर्म में उनको रिटर्न मिल जाता है। तो सरकार का मेन मकसद होता है फार्मर्स को जो अच्छे वाले फर्टिलाइज़र से, एक तो फर्टिलाइज़र है यूरिया। अब यूरिया का तो हर जगह यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल अभी जो ये फार्मर है ये यूरिया छिड़क रहे हैं खेत में, छोटे कलर के वाइट कलर के दाने दाने देखने को मिलते हैं यूरिया में, ठीक है। लेकिन यूरिया से ज़्यादा बेहतर आपको बहुत सारी और फर्टिलाइज़र्स देखने को मिल जाती हैं। तो फर्टिलाइज़र के ऊपर यहाँ पे जो दोस्तों एनबीएस के अंदर में क्या होता है ना, जिस भी फर्टिलाइज़र के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो न्यूट्रिएंट्स अगर अच्छे हैं तो उसके ऊपर बढ़िया सब्सिडी देने की बात की जाती है। क्योंकि जब भी आप खाद देखते हो कोई, तो उस खाद के अंदर में आपको नाइट्रोजन, पोटेशियम और साथ ही साथ में जो फॉस्फेट है ये देखना ज़रूरी है। अगर ये चीज़ें अच्छी मात्रा में प्रेजेंट है तो फर्टिलाइज़र मतलब वो अच्छा है, ठीक है। प्लस यहाँ पे जो फर्टिलाइज़र है कभी-कभी हम लोग इसको फोर्टिफाइड वे में भी बेच रहे हैं, यानी कि इन फर्टिलाइज़र्स इन खादों में एक्स्ट्रा कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिला देते हैं। फॉर एग्जांपल मॉलीबेडनम हो गया या जिंक हो गया, अगर ये मिला देंगे तो इस पर एक्स्ट्रा और सब्सिडी देती दी जाती है, क्योंकि यहाँ पर जितना आप चीज़ें मिलाओगे, जितना बेहतर यहाँ पे खाद को बनाओगे उतनी महंगी होगी, और इतनी महंगी होगी तो सरकार को उतना ज़्यादा सपोर्ट करना होगा, गवर्नमेंट उतनी ज़्यादा सब्सिडीज़ यहाँ पे प्रोवाइड करवाती है इनके ऊपर।
ठीक है, तो जो पोटेशियम और साथ ही साथ में ये आपका फास्फोरस वाला जो फर्टिलाइज़र है, इसके ऊपर जो सब्सिडी है वो सरकार साल के बेसिस पर, एनुअल बेसिस पर यहाँ पर अनाउंस करती रहती है, ये आपने ध्यान में रखना है। और यहाँ पे मेन मकसद हमारा ये होता है कि भैया जो फर्टिलाइज़र है वो एक सही रेशियो में यूज़ होता रहे। सही रेशियो मतलब यहाँ पर यह है कि जब हम लोग सही रेशियो की बात करते हैं दोस्तों तो एनपीके की बात करते हैं। एनपीके का मतलब नाइट्रोजन हमारा, उसके अलावा फास्फोरस और पोटेशियम, ठीक है, इन तीनों का यहाँ पर एक बैलेंस रेशियो होना चाहिए हमारे खाद में, कोई ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए। और बैलेंस रेशियो कितना होना चाहिए, four is to two is to one का, यानी कि फोर परसेंट के आसपास नाइट्रोजन हो उसमें, टू परसेंट के आसपास फास्फोरस हो और वन परसेंट के आसपास यहाँ पे पोटेशियम हो। अगर फर्टिलाइज़र में ये चीज़ें हैं तो, तो वो फर्टिलाइज़र बढ़िया है। और अगर यहाँ पे ऊपर नीचे है, किसी में नाइट्रोजन ज़्यादा है या ये कम है या वो ज़्यादा है, तो वो फर्टिलाइज़र कहीं ना कहीं फिर नुकसान देगा हमारे मिट्टी की हेल्थ को। लेकिन ये वाला रेशियो, ये ऑप्टिमम रेशियो है, तो इससे हमारी सॉइल की हेल्थ इंप्रूव होगी, अच्छा यहाँ पे फसल उगेगा, हमारे फार्मर्स को अच्छी इनकम मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बैलेंस वे में लेकर चलने की कोशिश की जाती है गवर्नमेंट की साइड से। और दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार का ये न्यूट्रिएंट के ऊपर बेस्ड वाला जो फर्टिलाइज़र के ऊपर जो सब्सिडी दी जाती है ना, कि भाई यहाँ पर जो ऐसे न्यूट्रिएंट्स होंगे वैसा सब्सिडी मिलेगा, तो इस प्रकार की जो सब्सिडी है ये अप्रैल 2010 से लागू करी गई थी हमारे डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइज़र के थ्रू। डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइज़र जो कि ministry of chemical and fertiliser के अंडर में आता है। तो एनबीएस आप समझ गए ना, जैसे न्यूट्रिएंट्स होंगे, जैसे फर्टिलाइज़र में पोषण होंगे, उसी प्रकार की सब्सिडी दी जाएगी। अब दोस्तों एनबीएस से संबंधित कुछ दिक्कतें आती हैं। पहली चीज़ यहाँ पे अगर हम एनबीएस को ज़्यादा प्रमोट करते हैं ना, तब भी यहाँ पे जो फर्टिलाइजर्स के प्राइसेस है उसके बीच में एक इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल यूरिया, क्योंकि हम लोग यहाँ पर इस न्यूट्रिएंट बेस्ड के अंदर में यूरिया के ऊपर फोकस कर ही नहीं रहे, और आज का समय में हमारे जो फार्मर्स जो हमारे किसान हैं वो सबसे ज़्यादा यूरिया का ही यूज़ कर रहे हैं। तो यूरिया इस स्कीम से बाहर है भाई, उसको भी लाना ज़रूरी था। और यूरिया आज के समय पर यहाँ पे रेट देखोगे तो उसका भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, उसके ऊपर कोई ऐसा कोई प्रॉपर प्राइस कंट्रोल वगैरह नहीं देखने को मिलता है। तो सबसे पर्टिकुलर बड़ा इशू यहाँ पर यही है कि भाई दूसरा जो फर्टिलाइज़र है जिसको बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं किया जा रहा है और फार्मर सबसे ज़्यादा इसको यूज़ कर रहे हैं, पहले से ज़्यादा उसका यूज़ हो रहा है, तो इससे कहीं ना कहीं फर्टिलाइज़र का बैलेंस ख़राब होता चले जा रहा है। तो आपको यहाँ पे उसको भी इस स्कीम में लेकर आकर हर चीज़ को बैलेंस करके चलना चाहिए था। फिर उसके बाद में दूसरा प्रॉब्लम बताया जा रहा है कि फर्टिलाइज़र के ऊपर अगर आप इतनी हज़ारों करोड़ रुपए की सब्सिडी दोगे तो इससे इकॉनमी के ऊपर इम्पैक्ट पड़ सकता है। इससे हमारी इकोनॉमी की जो अर्थव्यवस्था की जो हालात हैं वो थोड़े से और ख़राब हो सकते हैं, डैमेज हो सकते हैं, क्योंकि ये पैसा सरकार को ही चुकाना पड़ेगा। सरकार ने ये पैसा यहाँ पर दे दिया है, अब ये सरकार कहाँ से कमाती है या बोरो करती है, कहीं से लेती है, वो यहाँ पर उनके ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि दोस्तों प्रॉब्लम ये भी है कि इतना पैसा देने के बाद में सस्ते दाम में मार्केट के अंदर फर्टिलाइज़र को अवेलेबल करवाने पर उसकी ब्लैक मार्केटिंग शुरू हो जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल यूरिया की बात कर रहे हैं, यूरिया पे जब छूट दी जाती है, यूरिया बहुत ज़्यादा मात्रा में मार्केट में बिकता है, तो यूरिया को पता है एग्रीकल्चर सेक्टर के अलावा दूसरे इंडस्ट्रीज़ के अंदर भी यूज़ किया जा रहा है।
जैसे यहाँ पर प्लाईवुड के अंदर में या एनिमल फीड मेकर्स के अंदर में इसका यूज़ हो रहा है। कई बार यूरिया को स्मगल कर दिया जाता है बांग्लादेश और नेपाल के अंदर में। तो ये भी एक पर्टिकुलर इशू है जो इशूज़ यहाँ पर दिखाए गए हैं। अब यहीं पर ना इस आर्टिकल में कुछ सोल्यूशन भी, ऑब्वियस सी बात आपको हर एक आर्टिकल को 360 डिग्री में कवर करना है। भाई अगर समस्या है तो उसका सोल्यूशन क्या है, अगर इसके फ़ायदे हैं तो उसका नुकसान क्या है, हर एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो समस्या तो पढ़ ली वैसे इस आर्टिकल की, अब इसका समाधान क्या हो सकता है वो यहाँ पे पढ़ते हैं, वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। ये जो इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है हमारे फर्टिलाइज़र यूज़ के अंदर में, इसको एड्रेस करने के लिए, इसको ठीक करने के लिए हमें यूरिया को भी इस न्यूट्रिएंट बेस्ड सिस्टम के अंदर में लाना पड़ेगा। इस स्कीम में लेकर आ जाओ जिस स्कीम में हम लोग एनपीके की बात करते हैं, अभी मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर दोस्तों ये बोला जा रहा है कि अगर हम लोग क्या करेंगे, फॉर एग्जाम्पल जो ये हमारा अभी जो एनपीके वाला ये होता है ना, फॉस्फोरस, पोटाश और सल्फर वाला जो ये फर्टिलाइज़र्स होते हैं, ये थोड़े महंगे हैं, ठीक है, और यूरिया थोड़ा सस्ता है, तो सस्ता है इस वजह से सबसे ज़्यादा यूज़ भी होता है। तो सबके प्राइसेस को बैलेंस कर देना, यूरिया के प्राइसेस हल्के से बढ़ा दो, हल्के से, ज़्यादा नहीं। और इस वाले जो यहाँ पे बाकी सारे हमारे ये वाले फर्टिलाइज़र है, फॉस्फोरस, पोटाश, सल्फर वाले, इसके यहाँ पर थोड़े सस्ते कर दो। इससे क्या होगा, जो हमारा ये फर्टिलाइज़र है वो उसका बैलेंस रेट बन जाएगा, ये बैलेंस हो जाएगा। और बैलेंस होने से हमारे खेतों के अंदर में केवल यूरिया यूज़ नहीं हो रहा होगा, उसके अलावा दूसरे फर्टिलाइज़र्स भी यूज़ हो रहे होंगे, जो कि ज़रूरी भी हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ पे केवल यूरिया यूज़ करके जो एक अच्छे न्यूट्रिएंट वाले फर्टिलाइज़र होते हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम, इनको पीछे छोड़ देते हैं, ठीक है। और नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम ये तीनों के तीनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे फसल के क्वालिटी के लिए, ज़्यादा मात्रा में प्रोडक्शन के लिए। तो सरकार को यहाँ पे कहीं ना कहीं सभी फर्टिलाइज़र्स के लिए, सभी जितने भी हमारे यहाँ पर एक खाद हैं, उन सभी को, सभी चीज़ों के लिए एक यूनिफॉर्म, यानी कि एक समान यहाँ पे कह सकते हो जो प्राइसेस है वो सेट करने हुए एक समान नीतियाँ यहाँ पर इन सभी चीज़ों के लिए लेकर आनी होंगी, ठीक है। तो I hope आपको ये जो आर्टिकल है वो समझ में आ गया, आर्टिकल एग्जैक्टली क्या है प्लस उसके पीछे का बैकग्राउंड डेटा क्या है। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज के हमारे The Hindu newspaper में एक साइंस क्विज आया है दोस्तों। अब ये साइंस क्विज वैसे तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने देखा सिलेबस में इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट महत्व है, क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, इस वजह से पता करना भी यहाँ पर इसके बारे में ज़रूरी है। आज के दिन ही 1977 में हमारे दुनिया में आखिरी केस देखने को मिला था स्मॉल पॉक्स का। एक आप देखते हो चिकन पॉक्स, चिकन पॉक्स के केसेस आपने देखे भी होंगे, बॉडी के ऊपर छोटे छोटे बहुत सारे दाने हो जाते हैं। उसी चिकन पॉक्स की तरह स्मॉल पॉक्स हुआ करता था। आज दुनिया में स्मॉल पॉक्स नहीं पाया जाता, पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। तो 1977 में इसी दिन पर दुनिया में आखिरी केस देखने को मिला था स्मॉल पॉक्स का, इस वजह से उसी के ऊपर एक क्विज़ यहाँ पर जारी किया गया है। और इस क्विज़ के अंदर में कुछ बेसिक डेटा है, वो बेसिक डेटा मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि UPSC यहाँ से सवाल पूछ चुका है दोस्तों। कैसे सवाल है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले हम स्मॉल पॉक्स के बारे में जानेंगे। तो स्मॉल पॉक्स एक कॉन्टेगियस डिजीज़ है, एक ऐसी बीमारी जो कि एक इंसान से दूसरे इंसान में आराम से फैलती है। और कैसे होती है? एक वायरस है वरियोला वायरस, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, वरियोला वायरस की वजह से स्मॉल पॉक्स फैलता है।
ट्रांसमिशन की बात करेंगे तो मान लो यहाँ पर किसी पर्सन को स्मॉल पॉक्स हो गया है, ठीक है, तो उसके जो ड्रॉपलेट्स वगैरह हैं वो कहीं पर बोल रहा है, उसने छींक दिया, खांस दिया, तो उसका जो ड्रॉपलेट्स वगैरह यहाँ पर मुँह से मुँह से निकल रहे हैं वो किसी दूसरे नॉर्मल पर्सन के कॉन्टैक्ट में आ जाएँ तो उसको भी इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे ट्रांसमिशन हो सकता है स्मॉल पॉक्स का। बाद में बात आती है इरेडिकेशन की। दोस्तों एक ज़माने में ना स्मॉल पॉक्स जानलेवा बीमारी थी, डेडलीएस्ट डिजीज़ मानी जाती थी, लोग डरते थे अगर किसी को स्मॉल पॉक्स हो जाता था तो। तो एक one of the deadliest disease जो कि आज के समय पर पूरी तरह से ख़त्म कर दी गई है केवल और केवल वैक्सीनेशन के दम पर, वैक्सीन का यूज़ करके। 1980 में दोस्तों यहाँ पर इसको डिक्लेयर कर दिया गया था कि भाई 1980 में ये बीमारी पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। 1977 में तो आखिरी केस देखने को मिला था, भाई आखिरी केस उस समय पर था, लेकिन 1980 तक इस बीमारी को कम्प्लीटली इरेडिकेट कर दिया गया था, पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया था, क्योंकि पूरे दुनिया में ये इम्यूनाइजेशन कैंपेन चलाया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने और स्मॉल पॉक्स वैक्सीन को प्रोवाइड करवाया, जिससे स्मॉल पॉक्स को दुनिया से ख़त्म किया। जो स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन है, जो सबसे पहली इफेक्टिव वैक्सीन है दोस्तों, इसको डिस्कवर किया था एडवर्ड जेनर ने 1796 में। यहाँ पर इस प्रकार की सबसे इफेक्टिव वैक्सीन को बनाया गया था। I hope आपको कुछ बेसिक डेटा प्रीलिम्स के लिए या वनडे एग्जामिनेशन के लिए रिगार्डिंग स्मॉल पॉक्स मिल चुके हैं। अब UPSC ने 2014 में दोस्तों यहीं से क्वेश्चन पूछ लिया। क्वेश्चन क्या था कि कंसिडर द फॉलोइंग डिजीजेस। आपको तीन प्रकार की बीमारियों के नाम दिए गए हैं, डिप्थीरिया, चिकन पॉक्स और स्मॉल पॉक्स। और इन तीनों बीमारियों को देते हुए आपसे पूछा गया है इनमें से बताओ, यानी ऊपर दी हुई तीन बीमारियों में से कौन सी बीमारी इंडिया में इरेडिकेट हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है? डिप्थीरिया, चिकन पॉक्स या स्मॉल पॉक्स। डिप्थीरिया के बारे में ही चार दिन पहले हमने पढ़ा था भाई, अभी भी केसेस निकलते हैं। चिकन पॉक्स भी यहाँ पर न्यूज़ में रहता है। स्मॉल पॉक्स यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो केवल यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो सही होना चाहिए, that is why option number B हमारा three only is the correct answer. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से आप देखोगे क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा चुका है। आगे आते हैं। Now next article again GS paper number three economy के लिए इंपॉर्टेंट है। कुछ ज़्यादा डेटा नहीं है बट छोटा सा डेटा है, उस छोटे से डेटा से क्वेश्चन बन सकते हैं, इस वजह से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। बात की जा रही है पल्सेस की, यानी दालों की। तो इंडिया के अंदर में जो पल्सेस का प्रोडक्शन है वो अभी हमें थोड़ा सा कम देखने को मिला। जो हमारे इकोनॉमिस्ट है उनका कहना यह है जो दालें हैं, दालों के जो ऊपर जो दाम है वो और ज़्यादा बढ़ने वाले हैं आने वाले समय पर। इसको रोक पाना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसका प्रोडक्शन थोड़ा सा कमज़ोर रहा। भले यहाँ पर हमारा नॉर्मल रेंज से थोड़ा सा मामला डाउन रहा इस बार, लेकिन जो खारीफ क्रॉप्स हैं दोस्तों ये कहीं ना कहीं यहाँ पर इसमें एक असर देखने को मिला। फॉर एग्जाम्पल जूट जूट हो गया, पल्सेस हो गई, कॉटन हो गया, ऑयल सीड्स हो गई, इन सब में यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिला, इनका प्रोडक्शन डाउन हुआ है। तो पल्सेस का आउटपुट 2022 के कंपैरिजन में, यानी कि पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल 2023 में कहीं ना कहीं इसका प्रोडक्शन डाउन हो रहा है। पिछले साल ये 7.6 मैट्रिक टन के आसपास था, जो कि अब की बार कम होकर 6.9 के आसपास यहाँ पर रुक जा रहा है। तो इस चक्कर में ऑब्वियस सी बात है, डिमांड कोई प्रोडक्ट है मान लो, उसकी डिमांड मार्केट में ज़्यादा है, प्रोडक्शन हो नहीं पा रहा है, तो उसका जो प्राइस है ऑब्वियस सी बात है वो बढ़ जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो रिटेल इन्फ्लेशन है, स्पेशली दालों को लेकर, दालों के ऊपर जो महंगाई है वो हमें अभी भी बढ़ती हुई नज़र आ रही है आगे भी, और आगे भी यहाँ पर कोई कम होने के इतने चांसेस है नहीं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया।
आई होप आपको यहाँ पर ये जो बात है वो समझ में आ चुकी है। स्पेशली यहाँ पे कुछ दोस्तों इंपॉर्टेंट दालें हैं, सस्ती सस्ती दालें हैं या ग्राउंड नट वगैरह है, ये पिछले तीन सालों में सबसे कम प्रोडक्शन के दर पर हैं इस साल। तो इस वजह से ये जो इश्यूज़ है वो यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। ये तो मैटर आपको समझ में आ गया एग्जाम के लिए, लेकिन एग्जाम में इस आर्टिकल से कोई क्वेश्चन बने ऐसा यहाँ पर नहीं है दोस्तों। ये तो आपने केवल और केवल न्यूज़ पढ़ लिया। अब खबरों के बाद में आपने थोड़ा सा पीछे का डेटा उठाना है, थोड़ा दालों के बारे में जान लेना है भारत के अंदर में, स्पेशली जो पल्सेस का प्रोडक्शन है वो किस लेवल पर हो रहा है, क्या स्टेटस हमको देखने को मिलता है। मैं आपको डायरेक्टली कुछ इंपॉर्टेंट और रेलिवेंट डेटा प्रोवाइड करवाऊंगा क्योंकि UPSC यहाँ से भी सवाल पूछ चुका है। दोस्तों भारत के पल्स प्रोडक्शन के बारे में जब बात करते हैं तो इंडिया ना कहीं ना कहीं दुनिया में एक सबसे बड़े प्रोड्यूसर की कैटेगरी में आता है। दुनिया में दालों का जितना भी उत्पादन होता है उसका पच्चीस परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट केवल भारत करता है। उत्पादन करने के साथ साथ हम कंजम्पशन भी करते हैं, ठीक है। तो उत्पादन हम पच्चीस परसेंट कर रहे हैं और कंजम्पशन सत्ताईस परसेंट, यानी कि आप क्या, आप ये कहोगे जितना हम प्रोडक्शन कर रहे हैं उससे ज़्यादा तो हम खा लेते हैं। हाँ सही बात है, इस चक्कर में तो हमें इंपोर्ट भी करनी पड़ती हैं दालें। फोर्टीन परसेंट के आसपास दालें हम इंपोर्ट भी करते हैं, ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है। तो प्रोड्यूसर भी हैं, कंज्यूमर भी हैं और इम्पोर्टर भी हैं, समझ गए। अब दोस्तों बात आती है यहाँ पर दालों की, तो बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। ये जो दाल है ना स्टेपल फूड की तरह देख सकते हो हमारे देश भर में सभी जगह पर ये जो दालें हैं वो खाई जाती हैं। और सबसे ज़्यादा जो दालें हैं वो ग्रो की जाती हैं खरीफ और रबी सीजन्स के अंदर में। जो रबी पल्सेस होती हैं ये ज़्यादा प्रोडक्शन के, मतलब इनका ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाता है। जो रबी वाली दालें होती हैं रबी सीज़न में जो ग्रो की जाती हैं, इस सीज़न में जो ग्रो की जा रही होंगी इस समय पर, इनका ज़्यादा प्रोडक्शन होता है सिक्सटी परसेंट के आसपास। बाकी दोस्तों अगर हम लोग राज्यों के हिसाब से बात करें तो टॉप पाँच राज्य हमारे देश में जहाँ पर सबसे ज़्यादा दालों का उत्पादन होता है तो उसमें आता है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और कर्नाटका। ये पांच राज्य हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा दालों का उत्पादन किया जाता है। अब UPSC ने एक क्वेश्चन पूछा दो हज़ार बीस का, हाँ इस आर्टिकल से थोड़ा सा हटकर है, लेकिन यहाँ पर एक बेसिक आइडिया दे सकता है आपको कि हाँ यहाँ से भी एस इस लेवल के क्वेश्चन बनते रहते हैं। आपसे पूछा गया कि पल्स प्रोडक्शन इन इंडिया को लेकर, यानी कि भारत के अंदर में दालों का जो उत्पादन हो रहा है उसको लेकर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो ब्लैक ग्राम होती है, काली वाली जो दाल होती है, काला चना जो होता है, इसको उगाया जाता है एज अ खरीफ और रबी क्रॉप दोनों के तौर पर। दूसरा यहाँ पे पूछा जाता है जो हरा वाला यहाँ पे दाल होती है इसको यहाँ पे उगाया जाता है, मतलब जो हरी वाली दाल है स्पेशली, जितना भी हमारा पल्स का प्रोडक्शन हो रहा है, जितना भी दालों का उत्पादन हो रहा है उसमें से आधे से ज़्यादा हरी वाली दाल उगाई जा रही है। ऐसा है क्या? ऐसे तो यहाँ पर नहीं हो सकता यार, क्योंकि बहुत सारी जो दाल है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, उगाई उगाई जा रही है बड़े लेवल पर। केवल ग्रीन ग्राम को यहाँ पर इतना ज़्यादा बड़ा हम लोगों ने कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं दे रखा है, इस वजह से सेकंड स्टेटमेंट हमारा गलत है। फिर उसके बाद में थर्ड स्टेटमेंट में बोलता है कि पिछले तीस सालों के अंदर में, पिछले थर्टी ईयर्स के अंदर में जो प्रोडक्शन है हमारे खरीफ पल्सेस का, जो खरीफ वाली दालें हैं वो प्रोडक्शन कहीं ना कहीं बढ़ा है और राबी पल्सेस का प्रोडक्शन डिक्रीज़ हुआ है। ऐसा तो नहीं है, अभी तो हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले कि जो रबी फसल है इनका कंट्रीब्यूशन तो सबसे ज़्यादा रहा है, तो रबी फसलों का डिक्रीज़ कैसे हो जाएगा? तो यह वाला जो स्टेटमेंट है वो भी हमें गलत देखने को मिलता है। तो केवल पहला वाला स्टेटमेंट यहाँ पे पॉसिबली है, सही है कि फर्स्ट यानी कि one only is the correct answer. तो भारत में सबसे ज़्यादा जो दालें हैं वो हमारे सर्दियों के समय में यानी रबी सीज़न में, ये जो अभी विंटर का सीज़न चल रहा है इस समय पर ही उगाई जाती हैं, आपने ध्यान में रखना है। तो ब्लैक ग्राम जो है यहाँ पर एक वेदर क्रॉप है, ठीक है, और ये आपने ध्यान में रखना है। जैसे मैंने आपको कुछ बेसिक चीज़ें बताई हैं कि यहाँ से ऐसे क्वेश्चन बन सकता है, हो सकता होगा उस समय पर ब्लैक ग्राम न्यूज़ में होगा, ठीक है, तो इस चक्कर में ब्लैक ग्राम के बारे में डायरेक्टली पूछ लिया गया। बट ये यहाँ पर आपको एक आइडिया मिल रहा है, आपने एक थोड़ा डेटा पढ़ रखा है उसके हिसाब से थोड़ा आप एलिमिनेशन भी यूज़ कर सकते थे उस समय पर। फिलहाल 2023 में एलिमिनेशन टेक्निक यूज़ नहीं कर पाओगे क्योंकि इस समय पर ऑप्शन का पैटर्न चेंज कर दिया गया है, ठीक है, लेकिन उस समय पर होते तो इस डेटा से हम एलिमिनेशन टेक्निक यूज़ करके थर्ड वाले को हटा देते तो हमारे दो ऑप्शन नीचे से यहाँ पर ऐसे ही गायब हो जाते हैं, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर कम कर सकते थे, ठीक है। चलिए आते हैं उसके बाद में अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल क्या है, <coughs> सॉरी, नाउ आते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पे। दोस्तों आज के Newspaper के दो रेलिवेंट एडिटोरियल हैं हमारे, वैसे एक तीसरा भी था जहाँ पे विमेन के पार्टिसिपेशन रेट की बात की जा रही है, वो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है, तो उस वापस से पॉइंट ऑफ व्यू को जानना इंपॉर्टेंट नहीं है। यार मैंने जब पूरा आर्टिकल पढ़ा मैंने सोचा यार अभी तो मैंने आपको पढ़ाया है चार दिन पहले, वापस से उसी को पढ़ाओ। तो इससे अच्छा यहाँ पर यह है कि एक एडिटोरियल यहाँ पर अच्छा लिखा हुआ है संजय राजगोपालन साहब के थ्रू, ये आपको दिख रहा होगा। ये ना कार्डियोवास्कुलर मेडिसिन के भी एक बहुत बड़े चीफ हैं, अलग अलग बॉडीज़ में काम कर चुके हैं, कार्डियोवास्कुलर रिसर्च के यहाँ पर एक प्रोफेसर हैं, अपनी फील्ड में बेहतरीन तरीके से यहाँ पर उखाड़ चुके हैं ये। तो इन्होंने मेंशन किया है कि देखो हमारे शहरों के अंदर में जो अनहेल्दी हमारे शहर हैं इसको कहीं ना कहीं हमें टैकल करना होगा। हमारा जो डाइट वगैरह है वो यहाँ पे ख़राब हो रहा है, जंक फूड का कंजम्पशन ज़्यादा हो रहा है, तो इसके चक्कर में हम थोड़े से पीछे रह जा रहे हैं, वो यहाँ पर इन्होंने समझाया है। फिर दूसरे एडिटोरियल में बात की गई है legality of using white phosphorus. जो वाइट फॉस्फोरस है उसको यूज़ करना कितना सही कितना गलत, इसको लेकर इंटरनेशनल कानून क्या बोलता है, क्योंकि रिसेंटली इसराइल के ऊपर इल्ज़ाम लगे हैं, आरोप ये लगाया कि इसराइल ने कहीं ना कहीं ये जो वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब है इसका इस्तेमाल किया है। वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब इतना खतरनाक होता है कि एक इंसान अगर ये पहुंच जाए उसके अंदर में तो ऑक्सीजन को ख़त्म करने के बाद में, ऑक्सीजन को सोखने के बाद में हड्डियों को गलाने लगता है। तो क्या है ये पूरा का पूरा प्रोसेस, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। फिलहाल इस वाले एडिटोरियल से शुरुआत करेंगे। और दोस्तों जैसे मैंने आपको बोला है कि बहुत अच्छे से आपने चीज़ों को सुनना है, क्योंकि आज का जो मेंस का क्वेश्चन है वो हमारा इसी एडिटोरियल के ऊपर बेस्ड होने वाला है। <coughs> सॉरी यार, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है। अब बात करते हैं हम लोग, पहले तो राइटर ने आखिरकार इस आर्टिकल को क्यों लिखा है।
तो भारत का जो अर्बन पॉपुलेशन है यानी शहर की अगर आप लोग जनसंख्या देखते हो दोस्तों तो 2035 तक यानी 2035 तक हमारे शहरों की जनसंख्या 675 मिलियन के आसपास पहुंच जाएगी। 675 मिलियन के आसपास हम पहुंच जाएंगे 2035 तक, ठीक है। ये पूरे दुनिया में सेकेंड हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन होगी, शहर वाली जनसंख्या होगी, समझ गए। अब शहर की जनसंख्या बढ़ रही है और क्योंकि शहर का एक बहुत बड़ा रोल भी है यहाँ पर हमारे पूरे देश भर की इकॉनमी को इंक्रीज़ करने में, इकॉनमी को सपोर्ट देने में, वो बात अलग है। वो हर किसी शहर की यहाँ पर ये क्षमता है। गाँव की भी एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन होता है, स्पेशली एग्रीकल्चर सेक्टर में आप देख पाओगे। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम पता है क्या है, अभी भी आप लोग यहाँ पे अर्बन एरियाज़ और रूरल एरियाज़ को 2023 में भी कंपेयर कर लोगे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस मिलेंगे। हमारे गांव वाले रीजन में अभी भी जो लोग हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा फिट हैं, जबकि अर्बन एरियाज़ में, शहरों के अंदर में लोगों में ओबेसिटी ज़्यादा है, यानी मोटापा आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, लेजीनेस आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, यानी आलस वगैरह बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। शहरों के अंदर फिर भी आपको एक अच्छा एनवायरनमेंट मिल जाता है, लोग यहाँ पर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के ऊपर फोकस कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर सॉरी गाँव में गाँव में एनवायरनमेंट अच्छा मिल जाता है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के ऊपर फोकस कर रहे हैं, जबकि अर्बन एरियाज़ में, शहरों के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि कोई भी यहाँ पर ना ही अपनी हेल्थ के ऊपर ध्यान रख रहा है, ना ही एनवायरनमेंट के ऊपर में इतना फोकस किया जा रहा है, लगातार कंस्ट्रक्शन चल रहा है, पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। ये दोनों यहाँ पर वाकई में एक बहुत बड़े डिफरेंस हैं जो इन दोनों एरियाज़ को यहाँ पे अलग अलग कर देते हैं। लेकिन राइटर बोलता है कि जो अर्बन इंडिया है, हमारा शहर वाला जो हिस्सा देखने को मिलेगा, शहरी भारत की बात कर रहे हैं, और यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उनमें बहुत सारे हेल्थ रिस्क भी हैं। तो भारत की जो अर्बन पॉपुलेशन है दोस्तों वो कई सारे प्रकार की बीमारियों से गुजर रही है, हेल्थ रिस्क से गुजर रही है। हेल्थ रिस्क में सबसे पहला रिस्क आता है पोल्यूशन। हाँ भाई, ये भी एक बहुत बड़ा मैटर है। आपको पता है कि भाई जो प्रदूषण है वो हमारे गाँव के अंदर फिर भी बहुत कम है, लेकिन शहरों में पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, है ना। नॉइज़ पोल्यूशन की बात कर लो, शोर शराबा हो रहा है, गाड़ियाँ मोटर जा रही हैं। एयर पोल्यूशन की बात करो, गाड़ियाँ मोटर की वजह से जो धुआं निकल रहा है उससे एयर पोल्यूशन हो रहा है। और पेड़ पौधे शहरों में ज़्यादा हैं, जबकि यहाँ पर हमारे, सॉरी शहरों कह रहा हूँ <laughs> इधर बनाऊंगा ना, इधर लिखूंगा तो ध्यान रखना गाँव, तो पेड़ पौधे यहाँ पर हमारे गाँव में ज़्यादा है रूरल एरियाज़ में, जबकि शहरों में पेड़ पौधों की बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिल जाती है, है ना। ये भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि वहाँ पर जो पेड़ है वो हमको ऑक्सीजन देने का काम कर रहा है, उस एरिया को थोड़ा ठंडक बनाएगा वो। उसके अलावा दोस्तों साइड वॉक्स की बात करेंगे तो हमारे शहरों में वैसे साइड वॉक्स होनी चाहिए थी, बड़े बड़े पार्क्स होने चाहिए थे, वो पार्क्स आज के समय पर लिमिटेड है और बहुत तेज़ी से कम होते चले जा रहे हैं। और शहरों में जो लोगों की एक्सरसाइज है वो बहुत ही कम हो चुकी है, और एयर पोल्यूशन दूसरी तरफ बहुत तेज़ी से हो रहा है। और एयर पोल्यूशन के अलावा जो न्यूट्रिशन है हमारा वो ख़राब हो चुका है, ये तो मानना पड़ेगा। न्यूट्रिशन में अनहेल्दी फूड्स का ज़्यादा कंजम्पशन हो रहा है, जंक फूड का ज़्यादा कंजम्पशन हो रहा है, तला भुना, इन सब चीज़ों को ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं लोग। फिर सोचते हैं यार काफ़ी दिनों बाद ही तो खाया है, एक बार ही तो खाया है, है ना, हफ्ते में एक दो बार खा ली तो क्या हो गया। नहीं, वो चीज़ें कहीं ना कहीं आपकी हार्ट डिजीज़ का कारण बन सकती हैं।
ठीक है, हार्ट से रिलेटेड जो यहाँ पर कह सकते हो प्रॉब्लम्स उनका कारण बन सकती हैं। इसी से यहाँ पर कार्डियो मेटाबॉलिक डिजीजेस यहाँ पे बॉडी के अंदर बनने लगती हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग यहाँ पर केवल जंक फूड का कंजम्पशन कर रहे हैं, ओबेसिटी ज़्यादा, लेकिन एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं। जो एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं तो उससे कैलोरी बर्न ही नहीं हो रही है। भाई कैलोरी एक्सेस में चल रही है, हम लोग कैलोरी इंटेक डेली कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे उसको बर्न करना भी तो ज़रूरी है ना। तो बर्न ना करने की वजह से दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार का जो हमारा मेटाबॉलिक रेट है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है, आपकी कैलोरीज बर्न करने की क्षमता बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि यहाँ पर शहर के अंदर लोग बहुत दूर हैं। ठीक है, उसके अलावा दोस्तों भारत के अंदर में जो शहर हमको देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर लोगों को बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ देखने को मिल जाती है, जबकि डायबिटीज़ के केसेस यहाँ पे गाँव में कम है। ठीक है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है क्योंकि वहाँ के लोग फिट हैं, बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, ओबेसिटी मोटापा अभी भी गाँव में कम है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर दोस्तों ये दोनों एक बहुत बड़ा डिफरेंस है और इसी चक्कर में हमें संभलना होगा, सुधारना होगा अपने आप को, नहीं तो यहाँ पर जो प्रीमेच्योर डेथ होती है, यानी कि उम्र से पहले जो मृत्यु होती है इंसानों की, उसकी संख्या अभी भी ज़्यादा है, वो नंबर आगे और ज़्यादा बढ़ने लगेगा। पिछले 10 सालों में प्रीमेच्योर डेथ का जो यहाँ पर जो कह सकते हो परसेंटेज है वो यहाँ पर तेज़ी से इंक्रीज़ हुआ है। समझ गए? तो जो हम कंज्यूम कर रहे हैं, जो हम खा रहे हैं, उसके ऊपर भी ध्यान में रखना है। आसपास का जो एनवायरनमेंट है उसको भी यहाँ पे हमें प्रोटेक्शन में रखना है, उसको भी यहाँ पे हमने बचाव करना है, क्योंकि अगर हम इस चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं देंगे तो दूसरी तरफ हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स अपने सेट कर रखे हैं। पता है ना, दुनिया भर की कंट्रीज़ ने टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल मान रखे हैं कि भाई हमें 2030 तक ये 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव करना है। वो उसमें क्लाइमेट चेंज भी है, हेल्दी लाइफ भी है, प्रॉपर वाटर भी है, वेस्ट मैनेजमेंट भी है। तो ये सब कुछ मैनेज करना ज़रूरी है, जो कि शहरों में आज के समय पर नहीं हो रहा है। ठीक है, उसके अलावा राइटर बोलते हैं कि देखो एक क्लीन एनर्जी की ज़रूरत है हमें, जैसे सोलर एनर्जी वगैरह की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट्स होना ज़रूरी है। अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे ज़्यादा अपने शहरों के अंदर में, क्लीन एनर्जी को ज़्यादा प्रमोट करेंगे, जो भी यहाँ पर उत्पादन हो रहा होगा बिजली वगैरह का, वो सब बिना पोल्यूशन के हो रहा होगा, तो इससे हेल्थ भी इंप्रूव होगी, प्लस यहाँ पे एयर पोल्यूशन के जो लेवल्स हैं वो भी यहाँ पर कम हो रहे होंगे। इससे हम लोग क्या करेंगे, अपना जो क्लाइमेट चेंज का हमने गोल सेट किया है प्रदूषण को कम करने का, उस गोल को भी हम लोग अचीव कर पाएंगे। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हमको देखने को मिलता है। समझ गए? बाकी दोस्तों राइटर ने बोला है कि हमें काफ़ी सारी स्टडीज़ ने ये दिखाया है, स्टडीज़ यहाँ पर ये शो करती हैं कि छोटे-छोटे जो चेंजेस हैं ना, उस चेंजेस की वजह से हमारे हेल्थ के ऊपर एक सीधा इम्पैक्ट पड़ता है। अगर आप लोग यहाँ पर साफ़ पानी पी रहे हो, अपना अच्छा हेल्दी खाना खा रहे हो, रॉ फूड खाने की कोशिश कर रहे हो दिन भर में, आप अपनी हेल्थ को बहुत अच्छा मैनेज कर सकते हो। आप फिजिकल एक्टिविटी इतनी नहीं करोगे तब भी बॉडी अच्छी तरीके से हेल्दी रहेगी, मैनेज रहेगी। लेकिन आप खा भी गंदा रहे हो, कोई एक्सरसाइज भी नहीं कर रहे हो, तो उस चक्कर में यहाँ पर जो बॉडी है उसकी प्रोडक्टिविटी तो कम होगी होगी, आपकी जो मेमोरी पावर है, ओवरऑल यहाँ पर जितना आपका पोटेंशियल होना चाहिए था बॉडी का, वो पोटेंशियल कम हो जाएगा। आप कितनी कोशिश क्यों ना कर लो यहाँ पे कुछ बेहतर करने की, वो नहीं कर पाओगे।
इसके लिए रेगुलर एक्सरसाइज होना ज़रूरी है। और रेगुलर एक्सरसाइज अगर होगी तो इससे यहाँ पे बड़े बड़े रिस्क फैक्टर, जैसे आपकी पुअर डाइट है, पुअर डाइट में यहाँ पे आप कैलोरीज वगैरह ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हो तला भुना खा के, तो वो थोड़ा मैनेज हो जाता है। आप यहाँ पे एक्सरसाइज करोगे तो वो कैलोरीज बर्न कर लोगे, लेकिन अगर वो कैलोरीज आप बर्न नहीं कर रहे हो, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, तला भुना ज़्यादा खा रहे हो, जंक फूड्स खाए जा रहे हैं और भी यहाँ पे डाइट खराब है, तो उससे इंसुलिन स्पाइक होगा, फैट डाइजेशन यहाँ पे हमारा और ज़्यादा होगा, यानी कि सॉरी फैट डिपोजिशन, जो हमारा फैट है आसपास बॉडी में वो चर्बी और ज़्यादा बनने लगेगी, और इतना ज़्यादा फैट बनेगा उतनी ज़्यादा हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम, दिल से संबंधित बीमारियाँ, घबराहट वगैरह जैसी चीज़ें बॉडी के अंदर में बनने लगेंगी। तो जो एक्सेस कैलोरीज होती हैं इनको बर्न करना ज़रूरी है, और एक्सेस कैलोरीज को बर्न करने के लिए यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं होता कि भाई लोग खा रहे हैं और ऊपर से कुछ मतलब कि फैट बर्नर जैसी जो चीज़ें होती हैं, लोग समझते हैं यार फैट बर्नर वगैरह खा लेंगे तो इससे यहाँ पर फैट हमारा कम हो जाएगा। नहीं, जब तक यहाँ पे आप अपनी कैलोरीज इंटेक को कम नहीं करके एक्सरसाइज नहीं करोगे, कैलोरीज को बर्न नहीं करोगे, तब तक वैसा कुछ भी नहीं होगा। समझ गए? क्योंकि जितना ज़्यादा यहाँ पे बॉडी वेट रहेगा उतना ज़्यादा हार्ट डिजीज़, हार्ट डिजीज़ के साथ साथ डायबिटीज़ के चांसेस बढ़ते रहेंगे। और बॉडी वेट को अगर आप नॉर्मल वे में रखते हो, ठीक है, एक नॉर्मल जो वेट होना चाहिए उसमें है, फैट परसेंटेज थोड़ा कम है, तो इससे यहाँ पर ये सारी बीमारियाँ होने के चांसेस बेहद कम हो जाते हैं। बट शहरों में ये चीज़ें आज के समय पर थोड़ी सी कम नज़र आती है, बहुत ज़्यादा ओबेसिटी हमको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब राइटर बोलते हैं इसके लिए हमें करना क्या चाहिए। इसके लिए पहली चीज़ देखो दोस्तों, यहाँ पे हम ट्रांसपोर्टेशन का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, हमारे शहरों में साइड वॉक्स वगैरह भी होने चाहिए, हम ज़्यादा से ज़्यादा पैदल चलने की आदत डालें, साइड वॉक्स यहाँ पे कर सकें, यानी गाड़ी मोटर चल रही है अलग है, उसके अलावा जो फुटपाथ होते हैं वैसे भी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। आजकल क्या हो रहा है, आजकल लोग पार्क में टहलने जा रहे हैं, वो भी यहाँ पर गाड़ी मोटर अपनी बाइक लेके, कार लेके, जिम जा रहे हैं, कार बाइक लेके यहाँ पर जा रहे हैं, ठीक है। तो उसकी जगह आप साइकिल यूज़ कर सकते हो ना, साइकिल एक बेटर ऑप्शन है, समझ गए। तो वो राइटर ने यहाँ पर मेंशन किया। उसके अलावा इसी प्रकार की नई नई नीतियाँ हमें लाने की कोशिश करनी होगी, जैसे फ्रेश फ्रूट हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, शुगर को कम करना, जो बेवरेजेस अलग अलग ड्रिंक आ रही हैं उसमें सॉल्ट और शुगर है उसको यहाँ पर लिमिट वे में यूज़ करना, इस प्रकार की नई नीतियाँ लानी होंगी। इसी से हम ओबेसिटी, डायबिटीज़, इन सब चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे। शहर की जो अलग अलग पॉलिसीज़, जो नीतियाँ हैं दोस्तों, उसके ऊपर यहाँ पे हमें थोड़ा एक स्पेशल फोकस देने की ज़रूरत है, क्योंकि हेल्थ सबसे इंपॉर्टेंट है, हेल्थ इज़ वेल्थ. हेल्थ सही है तो आगे आप सारा काम कर पाओगे, अगर हेल्थ ही सही नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते, समझ गए। तो अगर हमें कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ से या डायबिटीज़ से या मोटापे से लड़ना है तो उसके लिए यहाँ पे ये चीज़ें सरकार को एक हेल्दी डाइट तो प्रमोट करनी चाहिए। ये चीज़ें यहाँ पे राइटर की साइड से मेंशन की गई हैं। I hope दोस्तों आपको बढ़िया तरीके से आर्टिकल क्लियर हो चुका है। इसमें कोई ज़्यादा स्पेशल चीज़ें नहीं है, नॉर्मल चीज़ें हैं जो हम लोग यहाँ पर डेली बेसिस पे करते हैं या खा रहे हैं, उन्हीं सब चीज़ों का यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। नाउ अब आते हैं आज के मेन्स के क्वेश्चन के ऊपर, क्योंकि आज का क्वेश्चन इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड है। तो क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है, unhealthy diets reduced physical activity, यानी कि जो आपकी अनहेल्दी डाइट है उसकी वजह से आपकी फिजिकल अनहेल्दी डाइट हो गया, फिजिकल एक्टिविटी कम करना हो गया, और एयर पोल्यूशन यहाँ पर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा।
तो ये जो चीज़ें हो रही हैं कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रिस्क है इंसान की जान के लिए, उसकी मोर्टेलिटी के लिए, उसकी बीमारी के लिए और उसकी मौत के लिए। उसकी बीमारी और मौत के पीछे के रीज़न ये बहुत ज़्यादा है, अनहेल्दी डाइट, फिजिकल एक्टिविटी कम होना और एयर पोल्यूशन ज़्यादा होना। तो क्या इसके ऊपर आपके क्या सोच विचार है, उसको एलोबरेट करना है, उसको आपने डिटेल से बताना है ढाई सौ शब्दों में, ठीक है। तो एक बार हिंदी में रीड कर देता हूँ ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट्स बढ़िया से इसको पढ़कर एक अच्छा सा आंसर लिख सकें। तो अस्वस्थकर आहार, कम शारीरिक गतिविधि और वायु प्रदूषण संयुक्त रूप से, यानी ये तीनों अगर आप देखोगे तो संयुक्त रूप से अधिकांश अन्य जोखिम कारकों की तुलना में जो यहाँ पर रुग्णता और साथ ही साथ में मृत्यु दर का अधिक जोखिम पैदा कर रहे हैं, यानी बीमारियों का और साथ ही साथ में यहाँ पर मौत का सबसे ज़्यादा जोखिम इन्हीं चीज़ों की वजह से पैदा हो रहा है। तो इसके बारे में डिटेल से समझाना है, ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लेकर सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को लेकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोग को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। चलो आते हैं उसके बाद में अगले एडिटोरियल पर। दूसरा एडिटोरियल जो है वो हम लिखा गया है नबीला सिद्दीकी जी के थ्रू। तो एक असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ लॉ है विनायक मिशन लॉ स्कूल के अंदर चेन्नई में। तो इनका कहना यहाँ पर है वाइट फॉस्फोरस के बारे में। तो पहली चीज़ यहाँ पे राइटर मेंशन करती है कि देखो वाइट फॉस्फोरस क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी रिसेंटली जो इसराइल और साथ ही साथ में गाज़ा का ये युद्ध स्टार्ट हुआ है, इसमें यहाँ पर इसराइल के ऊपर में एलिगेशंस लगाए गए हैं, इल्ज़ाम लगाए गए हैं कि इसराइल ने वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब का यूज़ किया, क्योंकि इसराइल ने इतिहास में भी वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब का यूज़ किया है। दो हज़ार आठ नौ में जो गाज़ा वॉर हुआ था वहाँ पर इन बॉम्ब का यूज़ हुआ है। कई सारे और भी युद्ध हुए हैं जहाँ पे वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब का अलग अलग जगह से यूज़ हुआ है। तो जो हमारा केमिकल कन्वेंशन है ये वाला है ना, तो केमिकल कन्वेंशन ऑफ वेपन क्या बोलता है, इन वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब को लेकर इंटरनेशनल लॉ क्या बोलता है, वो सारी चीज़ें दोस्तों हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब जब छोड़ते हैं ना तो ऐसा देखने को मिलता है। कई बार ना इससे केवल और केवल धुआं प्रोड्यूस करने के लिए भी यूज़ किया जाता है, केवल और केवल स्मोक बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, और कई बार इंसानों को मारने के लिए भी यहाँ पर उसका यूज़ किया जाता है। तो एक तरीके से जहर है जो बॉडी के अंदर घुसकर ऑक्सीजन को ख़त्म कर देता है और जला देता है, और कह सकते हो कि यहाँ पर हड्डियों को गलाने का काम करता है। तो पहले हम समझेंगे कि आखिरकार फास्फोरस बॉम्ब्स होते क्या हैं। दोस्तों जो वाइट फास्फोरस है ना, इसको हम लोग इंसेंडियरी वेपन्स भी बोलते हैं, एक ऐसे हथियार जो कि यहाँ पर तुरंत जल जाते हैं, तुरंत आग पकड़ लेता है। फास्फोरस में खतरनाक बात यहाँ पर यह है कि जैसे आप इसको ऑक्सीजन के साथ में मिला दोगे, ऑक्सीजन के साथ में मिलने के बाद में ये जला लेता है अपने आप को, और ये तब तक जलता है जब तक वो फास्फोरस बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाता। और दोस्तों पता है जलता कितने बड़े टेम्परेचर पर है, 1500 डिग्री फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर पर। तो बहुत ज़्यादा बड़े टेम्परेचर पर यहाँ पर ये जलता हुआ नजर आता है।
तो वाइट फास्फोरस बॉम्ब्स जो हमको देखने को मिलते हैं ये भी एक बहुत ज़्यादा मात्रा में आग को प्रोड्यूस करते हैं और जहाँ जहाँ पे ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी उस ऑक्सीजन को ये अपने आप में सोख लेंगे, चूस लेंगे, वहाँ की ऑक्सीजन को ख़त्म कर देंगे और वहाँ पे एक आग सी पैदा करने में यहाँ पर ही सक्षम होते हैं। ये होता है वाइट फास्फोरस बॉम्ब। और कहीं ना कहीं यहाँ पर दोस्तों अगर किसी इंसान के बॉडी में, मान लो किसी इंसान के शरीर के अंदर फास्फोरस पहुँच गया और शरीर के अंदर में ऑक्सीजन पाया जा रहा है, तो जगह जगह पर वो ऑक्सीजन खत्म करके बॉडी को जला देगा अंदर से। तो इस फास्फोरस की वजह से जो इंजरीज होती हैं वो इंजरीज अभी तक यहाँ पर एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे डॉक्टर्स के सामने, मेडिकल प्रोफेशनल्स के सामने। वो लगातार यहाँ पे काम कर रहे हैं कि अगर फास्फोरस से इंजरी हो जाए तो उसको ठीक कैसे किया जा सकता है। अब यहाँ पर ये जो वाइट फास्फोरस बॉम्ब होता है ये क्या होता है? वाइट फास्फोरस दोस्तों यहाँ पर एक वैक्स का, जैसे मोम होता है ना, उस तरीके का एक केमिकल सब्सटेंस होता है। कभी कभी येलो कलर का नज़र आता है, कभी यहाँ पर इसका कोई कलर ही नहीं होता, कभी कभी इसमें से जो बदबू है ना वो लहसुन की तरह आती है, गार्लिक की तरह यहाँ पे बदबू आती है, ऐसा भी यहाँ पे कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है। लेकिन जैसा मैं आपको बता चुका हूँ भाई, ऑक्सीजन में जैसे ही इसको ऑक्सीजन के पास मिलाओगे तुरंत जल जाएगा। ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करके जल जाता है और जलने के बाद में जब तक ख़त्म ना हो जाए तब तक ये जलता ही रहता है। अभी हमने इसके बारे में ऑलरेडी कवर किया। अब सवाल यहाँ पर यह है कि हमारा इंटरनेशनल लॉ क्या बोलता है। दोस्तों जो भी हमारे अंतर्राष्ट्रीय कानून है वो कानून कहीं ना कहीं इस प्रकार के केमिकल वेपन्स के ऊपर रोक लगाने की बात करते हैं। लेकिन वहाँ पर यह भी बोला गया है कि जो ये फॉस्फोरस है, इस फॉस्फोरस का आप खुले जगह पर ओपन फील्ड में यूज़ कर सकते हो जहाँ पे कोई भी व्यक्ति नहीं रह रहा है, जहाँ पे कोई भी पर्सन नहीं होगा वहाँ पे फॉस्फोरस का यूज़ किया जा सकता है। लेकिन जहाँ पे सिविलियंस होंगे, जहाँ पे लोग होंगे, वहाँ पे आप फॉस्फोरस का यूज़ नहीं कर सकते। ये बात हमारा जो लॉ है वो बोलता है। लेकिन फिर भी यहाँ पे फॉस्फोरस के ऊपर कोई कड़े प्रतिबंध ऐसे हैं नहीं, ये भी आपने ध्यान में रखना है। तो फॉस्फोरस की एक ऐसी खतरनाक प्रॉपर्टी होने के बावजूद भी इसके ऊपर कंप्लीट तरीके से कोई रोक टोक नहीं है दोस्तों। ये कंप्लीटली इंटरनेशनल लॉ में नहीं आता है और ना ही इसको हमने केमिकल वेपन कन्वेंशन में कवर कर रखा है। तो केमिकल वेपन कन्वेंशन के तहत यहाँ पे कोई भी ये केमिकल वेपन नहीं है, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा यहाँ पर इसको और ज़्यादा खतरा साबित कर देती है। अब दोस्तों फॉस्फोरस से संबंधित कुछ फैक्ट्स हैं जो आपसे डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है आपने प्रीलिम्स के अंदर में साइंस एंड टेक के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो फॉस्फोरस से संबंधित कुछ बेसिक चीज़ें पूछी जा सकती हैं। फॉस्फोरस एक केमिकल एलिमेंट है जिसका सिंबल सिंबल है पी और इसका एटॉमिक नंबर है 15। एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है हमारे लाइफ के लिए भी, इसकी अलग अलग प्रकार की प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कई सारे यूज़ होते हैं। प्रॉपर्टीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, ऑक्सीजन के साथ पर रिएक्ट करके जलना, कभी धुआं प्रोड्यूस भी करने के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है, धुएं के साथ साथ यहाँ पर इसको मारने के लिए भी यूज़ किया जाता है। फॉस्फोरस कहाँ पे पाया जाता है? देखो फॉस्फोरस दोस्तों अकेला कहीं पर नहीं मिलता। आप सोचो कि भाई यहाँ पे गड्ढा खोद देंगे केवल फॉस्फोरस मिलेगा, नहीं, केवल फॉस्फोरस मिलता ही नहीं है। फॉस्फोरस हमारे अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है, ये अलग अलग मिनरल्स में पाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल फॉस्फेट मिनरल के फॉर्म में पाया जाता है, ऐसा फॉस्फेट मिनरल जिसको हम लोग एपेटाइट बोलते हैं, तो इस फॉर्म में पाया जाता है। इसमें से हमें एक्सट्रैक्ट करके निकालना पड़ता है फॉस्फोरस को, अकेला केवल फॉस्फोरस कहीं नहीं पाया जाता है।
इसके काफ़ी सारे इंडस्ट्रियल यूजेस हैं, जैसे फॉस्फोरस का इस्तेमाल हम लोग खाद को बनाने में, फर्टिलाइज़र को बनाने में यूज़ करते हैं। उसके अलावा प्लांट के ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है फॉस्फोरस। अभी हम पढ़ ही रहे थे पोटेशियम, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, पता होगा। उसके अलावा फॉस्फोरस का यूज़ डिटर्जेंट में भी होता है। फॉस्फोरस का इस्तेमाल दोस्तों यहाँ पर स्टील को बनाने में, प्लस जो मेटलर्जिकल प्रोसेस होते हैं वहाँ पर भी इसका यूज़ किया जाता है। इंडिया में फॉस्फोरस का क्या सिनेरियो है फटाफट ये भी डिस्कस कर लेते हैं, ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। भारत में दोस्तों एपेटाइट का बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलती है और एपेटाइट के माध्यम से, एपेटाइट एक फॉस्फेट मिनरल है जिसमें से हमें फॉस्फोरस मिलता है, इसकी कमी है इंडिया में, ये नहीं पाया जाता और ये नहीं पाया जाता इसमें से इंडिया में फॉस्फोरस मिलता भी नहीं है। इंडिया में बहुत कम जगह पे रॉक फॉस्फेट मिलता है, वो केवल दो राज्य हैं, राजस्थान और मध्य प्रदेश, यहाँ पे भी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। अदरवाइज हम दुनिया के सबसे बड़े इंपोर्टर हैं फॉस्फोरस के, क्योंकि हम लोग लगातार मंगाते हैं। वेस्ट अफ्रीकन डिपॉजिट यहाँ पे सबसे ज़्यादा आता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, दुनिया भर से इंपोर्ट करते हैं फॉस्फोरस को, स्पेशली वेस्ट अफ्रीकन से, समझ गए। आगे आते हैं, अब हमारा केमिकल वेपन क्या है, ये केमिकल वेपन क्या बोलता है मैं आपको ये बता देता हूँ। केमिकल वेपन दोस्तों यहाँ पर एक प्रकार का केमिकल होता है जिसका यूज़ किया जाता है जानबूझकर किसी इंसान की जान लेने के लिए, उसको केमिकल वेपन बोलेंगे, ऑब्वियस सी बात है। अब केमिकल वेपन को इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास में कुछ इंटरनेशनल लॉ है, कुछ प्रॉपर कानून देखने को मिलते हैं, जैसे केमिकल वेपन कन्वेंशन। ये एक मल्टीलेटरल ट्रीटी है दोस्तों, एक अग्रीमेंट है। इस अग्रीमेंट के तहत यहाँ पर केमिकल वेपन्स को पूरी तरह से बैन कर दिया गया था और केमिकल वेपन्स को लेकर जो बातचीत है वो 1980 में शुरू की गई थी यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस के अंदर में, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो कन्वेंशन है इसको पूरी तरह से रेडी किया गया 1992 में, फिर साइन किया गया 1993 में और ये काम करना शुरू कर चुका था 1997 से। अब दोस्तों यहाँ पर इसके तहत यहाँ पे यह बोला गया कि जो भी कंट्रीज़ ने इसको साइन किया है उनको अपने देश में जो केमिकल वेपन्स हैं उनको त्यागना होगा और जो है प्रेजेंट है उन उन केमिकल वेपन्स को ख़त्म करना होगा, डिस्ट्रॉय करना होगा, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई। भारत ने भी यहाँ पर इस ट्रीटी को 1993 में साइन कर लिया था, आपने ध्यान में रखना है। अब ये जो कन्वेंशन है ये क्या बोलता है कि भाई यहाँ पर कोई भी जो देश है उसको केमिकल वेपन का प्रोडक्शन, एक्विजिशन, स्टॉक में रखना, ये सब कुछ बंद करना होगा। ना ही आप केमिकल वेपन का कोई प्रोडक्शन वगैरह कर सकते हो, ना ही उसको ट्रांसफ़र कर सकते हो, ना ही केमिकल वेपन का आप यूज़ कर सकते हो कहीं पर भी, समझ गए। जब बात आती है इसी फॉस्फोरस बॉम्ब की, तो इंटरनेशनल लॉ के तहत मैंने आपको बता दिया कि जो वाइट फॉस्फोरस वाले बॉम्ब होते हैं आप इसको हैवी पॉपुलेटेड एरियाज़ में नहीं यूज़ कर सकते, जहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे लोग रहते हैं, जैसे गाज़ा पट्टी में जरे से एरिया में 20-22 लाख लोग रह रहे हैं, ऐसे एरियाज़ में फॉस्फोरस बॉम्ब यूज़ करना सही नहीं है। लेकिन ओपन स्पेस में, खुले एरिया में यहाँ पर फॉस्फोरस बॉम्ब का यूज़ किया जा सकता है धुएं को क्रिएट करने के लिए, धुएं के पीछे छुपने के लिए, समझ गए। तो ये फॉस्फोरस को लेकर कुछ बेसिक चीज़ें थी जो कि मैंने आपके साथ में शेयर की हैं। ये आप देख पाओगे फॉस्फोरस से जो आइज़ वगैरह हैं वो यहाँ पे बर्न होने लगती हैं, एक इंसान यहाँ पर अंधा हो सकता है।
प्लस यहाँ पे इससे कई सारी बीमारियाँ हो सकती हैं, जो स्किन वगैरह है वो यहाँ पे बर्न हो सकती है, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा का पूरा आज का newspaper discussion. I hope दोस्तों आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों ने आज के इस एनालिसिस से जानी होंगी। बाकी मुझे पता है कल का जो एक आर्टिकल है इंडिया कनाडा वाला वो रह गया है, वेट कर लो, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, लेकिन डिस्कस ज़रूर कर लिया जाएगा इस सप्ताह के अंदर, ठीक है। बाकी क्वेश्चन ये था 2018 का कि momentum for change climate neutral now एक इनिशिएटिव है, किसका इनिशिएटिव है? तो इसका सही उत्तर है option number C, United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसको हम लोग U N F triple C के नाम से जानते हैं। इस सेक्रेटेरिएट का ये कन्वेंशन हमको नजर आता है <laughs> कन्वेंशन नजर आता है, सॉरी। नाउ अब इसके साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।